Bihar board से जितने भी छात्र छात्राएं class 9th या 10th में आपके सत्र 2022 से 23 में स्टडी कर रहे हैं, अर्थात कि वैसे छात्र छात्राएं जिनका matric बोर्ड परीक्षा 2023 में होगा, उसके साथ साथ वैसे छात्र छात्राएं जिनका matric का बोर्ड परीक्षा 2024 में बढ़ेगा, तो आप सभी छात्र छात्राओं का द्वितीय सावधिक परीक्षा का आयोजन होने जा रहा है 20 सितंबर से, अर्थात कि 20/9 से। अभी के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग समझेंगे कि इस एग्जाम का रूटीन क्या है, सिलेबस क्या है, प्रश्न पत्र किस रूप में आएगा। काफी विद्यार्थियों का प्रश्न था कि इसका प्रश्न पहले मिल पाएगा कि नहीं, इन सभी बातों की चर्चा करेंगे। तो देखिए, द्वितीय आपके सावधिक परीक्षा अर्थात कि second terminal exam है, इसे आप हाफ ईयरली एग्जाम, अर्धवार्षिक परीक्षा भी बोल सकते हैं। इस एग्जाम का आयोजन 20 सितंबर से होगा और 10th वाले विद्यार्थियों को समझना है कि 20 सितंबर से जो होगा ये सेंटअप एग्जाम नहीं है, ये आपका द्वितीय सावधिक परीक्षा है। और फिर आपका 15 नवंबर, ये तो सितंबर में हो रहा है, अक्टूबर के बाद नवंबर मंथ में 15 नवंबर अर्थात कि 15/11 से आपका सेंटअप एग्जाम का आयोजन होगा। और जो इसमें और उसमें काफी अंतर है, मैं हमेशा आपको समझाते आ रहा हूं कि द्वितीय सावधिक परीक्षा एकमात्र जांच परीक्षा है और इसमें आप फेल पास करते हैं नहीं करते हैं इसकी कोई प्रभाव आपके एग्जाम पे नहीं पड़ता है। लेकिन वहीं पे सेंटअप एग्जाम जो होगा वो आपका एक टेस्ट एग्जाम होगा जिसमें आपको उत्तीर्ण करना और एग्जाम में सम्मिलित होना आवश्यक हो जाता है। क्योंकि ये जो ये द्वितीय सावधिक परीक्षा होगा इसका जैसे आप प्रथम सावधिक परीक्षा का देखे थे कि पतला पतला प्रश्न पत्र आया था, काफी जगह सिर्फ हिंदी मीडियम में था, काफी जगह हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में था, काफी स्कूल कॉलेज का अलग अलग प्रश्न पत्र था। लेकिन जो आपका नवंबर मंथ में सेंटअप एग्जाम होगा उसका प्रश्न पत्र सभी पूरे बिहार के जितने भी स्कूल है, छात्र छात्राएं matric के बोर्ड परीक्षा में सम्मिलित होंगे, सभी का एक प्रश्न पत्र पे एक दिन एग्जाम होगा। ये क्लियर समझना है, इससे बोर्ड एग्जाम होता है। और इसका प्रश्न पत्र तो इसका प्रश्न पत्र अलग अलग हो सकता है, जैसे आपके प्रथम सावधिक परीक्षा में था। काफी विद्यार्थी का प्रश्न था कि क्या ये सेंटअप एग्जाम है, तो ये सेंटअप एग्जाम नहीं है, ये आपका टेस्ट एग्जाम है, द्वितीय सावधिक परीक्षा है। सेंटअप एग्जाम आपका नवंबर मंथ में अर्थात कि 15/11 से शुरू होगा और ये 9th नंबर मंथ अर्थात कि सितंबर में 20 से शुरू होने जा रहा है। द्वितीय सावधिक परीक्षा का यही रूटीन है जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। प्रथम पाली में सिर्फ class 10th का एग्जाम है 9:30 से 12:45 तक, और द्वितीय पाली अर्थात कि 1:15 से 4:30 तक सिर्फ 9th का एग्जाम है। अर्थात कि अगर आप 9th के परीक्षार्थी हैं तो जो भी ये द्वितीय पाली में सब्जेक्ट लिखा देख पा रहे हैं, द्वितीय पाली में आपका 9th का एग्जाम होगा और प्रथम पाली में सिर्फ 10th का एग्जाम है। 20 से एग्जाम शुरू हो रहा है, लेकिन 20 के दिन ऐच्छिक विषय की परीक्षा है, जो भी छात्र ऐच्छिक विषय रखते हैं। नहीं तो अगर मेन एग्जाम मेन विषय की परीक्षा की शुरुआत 21 से हो रहा है, 21 के दिन प्रथम पाली में अंग्रेजी होगा 10th का और द्वितीय पाली में अंग्रेजी होगा 9th का। ये पूरा यहाँ पे रूटीन ध्यान से देख लीजिएगा, मैं अभी आपको इसका डाउनलोड लिंक भी बता दूंगा। और अंतिम हो रहा है आपके 28 के दिन 10th का सामान्य विज्ञान साइंस का एग्जाम होगा और 29 के दिन आपके सेकंड पाली में सामाजिक विज्ञान होगा 9th का। अर्थात कि अंग्रेजी के विषय से आपकी परीक्षा की शुरुआत हो रहा है द्वितीय सावधिक परीक्षा का। अब बात करते हैं इसका प्रश्न पत्र कैसे आएगा। तो देखिए, इसका प्रश्न पत्र कहीं पे पीटीओ का, कहीं पे टर्नओवर का, जैसे आप देख पा रहे थे प्रथम सावधिक परीक्षा में उसी रूप में हर एक स्कूल कॉलेज का अलग अलग हो सकता है। समझिए 50% स्कूल में आपका पीटीओ से एग्जाम होता है और 50% स्कूल में टर्नओवर से एग्जाम होता है। और इसके लिए शुल्क भी लगेगा। तो यहाँ पे बताया जा रहा है ऑफिशियल अपडेट में कि 20 रुपया प्रति छात्र छात्रा के दर से सहयोग राशि लिया जा सकता है, मात्र 20 रुपया एग्जाम फी रखा गया है। सिलेबस की बात करें तो ऐसे देखिए सिलेबस तो प्रथम सावधिक परीक्षा में भी आपके 100% सिलेबस से प्रश्न आ गया था, लेकिन नियम यही कहता है कि ये हाफ ईयरली एग्जाम है तो 50% सिलेबस से प्रश्न आना चाहिए। इसमें फेल करने से क्या होगा, तो देखिए इसका ऐसे प्रश्न पत्र तो पहले से वायरल हो जाता है, लेकिन इसको फेल पास करने के लेकर आपको एग्जाम नहीं देना, आपको सिर्फ एग्जाम देना है स्व मूल्यांकन करने के लिए कि आपकी तैयारी किस स्तर की है। मान लीजिए वो प्रश्न जो एग्जाम में पूछा गया तो वो 10th का ही होगा, 9th का ही होगा, तो मान लीजिए वो प्रश्न आपको याद नहीं है तो जैसे ही एग्जाम देकर आए घर पे आपको हम लोग उत्तर प्रोवाइड करा देते हैं वेबसाइट पे, वहां से देकर ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सभी का उत्तर याद कर सकते हैं, क्योंकि वहां से 10th के बोर्ड एग्जाम में भी कुछ प्रश्न देखे जा सकते हैं। ये आप देखते हैं कि द्वितीय सावधिक परीक्षा का रूटीन चाहे आपको डाउनलोड करना है या प्रश्न पत्र एग्जाम से पहले अगर मान लीजिए वायरल होता है तो आप कहां से देखेंगे, ध्यान से समझ लीजिएगा। यहाँ पे इसके लिए अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिए और यहाँ पे गूगल सर्च बॉक्स मिल जाएगा, इस गूगल सर्च बॉक्स में आना है आपको और इस चैनल का नाम ऐसे सही सही spelling A R career point type करके सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा। अभी यहाँ से ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे A r carrier point dot com website आपके सबसे ऊपर शो होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने A r carrier point dot com official website open हो जाएगा। यहाँ पे नीचे की तरफ थोड़ा सा पहले स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, ये दो काम आपको जरूर कर लेना है। यहाँ पे देखिए नीचे की तरफ अगर आप बढ़ेंगे तो यहाँ पे Bihar board matric sent up exam का रूटीन है, लेकिन यहीं पे नीचे की तरफ Bseb अपडेट में देखिएगा, यहाँ पे देखिए लिखा गया है Bseb ninth tenth second terminal exam 2022 routine. यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे देख पा रहे हैं Bseb ninth tenth second terminal exam 2022 routine. सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आना और यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने 9th और 10th के जो सेकंड टर्मिनल एग्जाम द्वितीय सावधिक परीक्षा का आयोजन हो रहा है उसके बारे में एक एक जानकारी ओपन हो जाएगी। प्रश्न पत्र किस रूप में सेट किया है, यहाँ पे जो भी ऑफिशियल अपडेट अभी तक जारी किया गया द्वितीय सावधिक परीक्षा को लेकर उसके बारे में एक एक जानकारी दिया गया है। यहाँ पे देखिए रूटीन है, तो यहाँ से रूटीन भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे सभी रूटीन समझाया गया है। यहीं पे नीचे की तरफ आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की तरफ तो यहाँ पे रूटीन का डाउनलोड करने का लिंक भी मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पे आना है और रूटीन डाउनलोड करना है और जो जो विषय यहाँ पे अपडेट किया गया है यहाँ पे देख लीजिए, इस रूटीन के अनुसार अगर यही रूटीन आपके स्कूल में लिखाया गया होगा तो यहीं पे नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि हाँ सेम रूटीन है, तो आपके लिए प्रश्न पत्र भी उपलब्ध कराने का प्रयास किया जाएगा। अगर समझिए आपके स्कूल में सेम रूटीन से एग्जाम हो रहा है तो प्रश्न पत्र भी जो हम लोग उपलब्ध कराएंगे वो भी आप में सेम ही रहेगा। सर्वप्रथम काम आपको यही कर लेना है कि यहाँ से आकर एक बार रूटीन मैच कर लीजिएगा कि सेम है कि नहीं। अब सवाल है कि अगर सेम रहता है तो प्रश्न पत्र आपको कैसे मिलेगा, तो आप पर जैसे कि आप फर्स्ट टर्मिनल में देख रहे थे कि हम आपके लिए ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सभी का शानदार पीडीएफ के रूप में आंसर उपलब्ध करा रहे थे, तो आंसर देखने के लिए आपको एग्जाम से पहले क्या करना है, यहीं पे आकर नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, नीचे की तरफ थोड़ा सा बढ़ेंगे अगर आप तो यहाँ पे देखिए आपको मिल जाएगा class 10th का सेक्शन। यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे देखिए फर्स्ट टर्मिनल एग्जाम का सभी question paper है और सबसे ऊपर देखिएगा तो यहाँ पे लिखा गया 10th English second terminal exam 2022 question paper. यहाँ पे देख पा रहे हैं सबसे ऊपर सिंपल सा आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने 10th terminal exam English का प्रश्न पत्र का उत्तर सहित यहाँ पे ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव एग्जाम से पहले यहीं पे उपलब्ध कराया जाएगा। यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव का सभी उत्तर 1 से 60 तक ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा जाएगा अंग्रेजी में, उसका उत्तर आपको मिलेगा। यहीं पे नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो सब्जेक्टिव का उत्तर यहाँ पे डाउनलोड कर पाएंगे पीडीएफ फॉर्मेट में। तो हम लोग आपके फर्स्ट टर्मिनल एग्जाम का question paper देखे थे उसी रूप में। अगर आप 9th का एग्जाम दे रहे हैं तो यहीं पे थोड़ा और नीचे बढ़ जाइएगा, थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए 9th का मिल जाएगा class 9th 9th second terminal exam 2022 question paper. यहाँ पे क्लिक करके सेकंड टर्मिनल एग्जाम के इंग्लिश का question paper, इसी तरह सभी विषय का यहाँ पे जैसे जैसे एग्जाम होगा अपडेट आपको मिलेगा। तो यहाँ से आकर अभी भी आप देख सकते हैं कि किस रूप में आपका उत्तर देखने को मिल सकता है एग्जाम से पहले। मिलाकर अभी के इस पूरे वीडियो की सारांश हम लोग टू the point समझने का प्रयास करें तो 9th 10th के सेकंड टर्मिनल एग्जाम जो 20 से आयोजित होने जा रहा है इसी मंथ में, उसको लेकर आपको थोड़ा सा भी चिंता लेने की आवश्यकता नहीं है। वो स्कूल के स्तर पर होने वाली एकमात्र टेस्ट परीक्षा सेंटअप एग्जाम 10th का आपका नवंबर मंथ में 15 से शुरू होगा, उसके लिए अभी रूटीन नहीं आया है। सेंटअप एग्जाम की भी जानकारी यहाँ से आप ले सकते हैं और 9th 10th का रूटीन सेकंड टर्मिनल के यहाँ से देख सकते हैं। आप सेकंड टर्मिनल एग्जाम का प्रश्न पत्र जो है पहले से वायरल हो जाता है, तो इसके लिए आपको एक काम करना है कि A r carrier point dot com website पर अभी आइए और यहाँ से आकर रूटीन अपना मैच कर लीजिएगा कि सेम रूटीन से अगर आपके भी स्कूल में एग्जाम हो रहा होगा तो यहीं पे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि सेम रूटीन है, तो आपके लिए प्रश्न पत्र उपलब्ध कराने का प्रयास किया जाएगा। प्रश्न पत्र कहाँ देखेंगे तो इसी वेबसाइट पर नीचे की तरफ आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, बिल्कुल जैसे हम लोग फर्स्ट टर्मिनल एग्जाम में देखे तो वैसे ही यहाँ पे class 10th का प्रश्न पत्र सभी यहाँ पे अपडेट मिलेगा। जैसे इंग्लिश का प्रथम दिन है तो यहाँ पे इंग्लिश का अपडेट किया गया है। उसी तरह अगर आप 9th का देखेंगे तो यहीं पे 9th का नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे 9th का भी पहले दिन इंग्लिश का है। यहाँ से आकर आप सभी काम कर सकते हैं। जरूर यहाँ पे आकर एक बार रूटीन मैच करके बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि आपका ये रूटीन है कि नहीं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।